ओम स्रीगने सायनम दोस्तो एश्प्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 14 अप्रेल रविवार की रासी फल के बारे में की यह दिन करक रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में, हम आपको एक उपाई भी बताएंगे, जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें, दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं, तो च करक राशी वालों के लिए रवीवार का दिन, सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं, दोस्तों आज कोई महत्पपूर्ण और लाबदाएक सूचना आपको प्राप्त होगी, दोस्तों और जानकारों के साथ अपने संबंदों को और अधिक मजबूत करें, ये संबंद आपके लिए आर्थिक संबंदित कई नई उपलब्दियां उत्पन कर सकते हैं, जो आपके भविश्य के लिए काफिल लाबदाएक साबित होंगे, दोस्तों साती साथ आज कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मामलों के हल होनी की भी दन के निवेस संबंदित कारों पर आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें, लाबदाएक समय आज आज आपके लिए चल रहा है, इसका आप भरपूर सदियो प्योग करें, दोस्तों कर्म, धर्म वे समाजिक सेवा संबंदित कारों के प्रती आज आज आपका रुज्यान रहेगा, किसी भी कार्य को करने से पहले उसके बारे में आप गहराई से चानवीन करें, इससे आपको उत्तम रिजल्ट प्राप्त होंगे, साथ ही साथ समाज में आपका मान सम्मान वेरुत्बा भी बढ़ेगा, बच्चों की किसी उपलब्दी से घर में आज सुकून बरा माहूल रहेगा, अगर घर में सुधार या साज सज्जा संबंदित कोई योजना बन रही हैं, तो वास्तु संबंदित नियमों का भी आप अवश्य पालन करें, दोस्तों किसी मित्र के मुसीबत के समय में आज आप उसका सयोग करेंगे, जिससे आपको आत्मिक खुसी प्र मान में भी विरत दी करेगा, बुजुर्गों का आशिरवाद, और इसमें आज आपको प्राप्त होगा, रचनात्मक, वैधार्मिक, क्रिया कलापों के पिरती, आज आपका रुजहान रहेगा, जरुतमंदों की साहिता में भी आज आपका समय व्यतित होगा, चुनोतियों को शुकार करना, आपके लिए उपलब्दी का मार्ग भी आज खोलेगा, जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा, दोस्तो अब बात कर लेते हैं, आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है, दोस्तो आज आप अपने स्वयभाब पर नियंतर रखें, क्योंकि क शुयभाब में एक कारण ही गुस्सा या उग्रता आने से अचानक ही बनते बनते कामों में विग्न पड़ जाता है, इसलिए आत्म अवलोकन करना आवश्चक है, और अपनी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरह से सोच विचार कर लें, दोस्तो बच्चों के किसी समस्या को लेकर आज तनाव रहेगा, उन्हें मार्ग दर्सन देने की आपको आवश्च रकता है, मकान वे गाड़ी से संबंदित कागजादों को आप बहुती अधिक समाल कर रखें, उनके खोने या रखकर बूलने की आज संबहवना बन रही हैं, दोस् दोस्तों अपने श्वबाव में लचीला पन रखें, तता रिस्तों की मरियादा का भी आपको ध्यान रखने की आवश्च रकता है, दोस्तों संतान की किसी गलत संगती की वज़े से आज चिंता रहेगी, परन्तु आपकी समस्दारी वे सूजबूज से समस्या का हल भी नि दोस्तों विरोधी आपके लिए आज कुछ मुस्किलें पैदा कर सकते हैं, परन्तु आप अपना आत्म विश्वास बनाए रखें, आपको विजय हासिल होगी, दोस्तों साथी साथ आपको अपनी योजनाओं में आज सफलता प्राप्त करने में कुछ मुस्किलों का भी सा प्रामना करना पड़ सकता है, जिससे आपका मानसिक तनाव बढ़ सकता है, थोड़ा साथान रहें, दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली है, दोस्तों वहवाईत जीवन को खुस में बनाने में ही आपकी भूमी का अधिक महत्पापूर रह प्रेम संबंद में किसी प्रकार की खटास उत्पन होनी की संभावना बन रही है, अपने वहवार को आप सयमित रखें, दोस्तों अपने प्रतेक कारे में जीवन साती की सला लेना आपके केई कारे को पूरा करने में मदद करेगा, प्रेम संबंदों में भी परिवारिक समझेंगे और आपका पूर्ण सेयोग करेंगे, दोस्तों घर के किसी भी मुद्दे को आपस में बैठ कर सांती पूर्ण तरीके से सुल जाएं, और माहोल को खुसनुमा बनाने के लिए मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम भी बनाएं, इस से आपके प्रेम संबंद काफी वाला हैं, दोस्तों करेच छित्र में कोई भी काम करने से पहले किसी अनुबब व्यक्ति की सला अवश चले, क्योंकि कुछ निर्ने गलत होने की आज आशंका है, विध्यार्तियों को भी कहीं नोकरी संबंदित विबागिय परिक्षा में मन मताविक परिणाम प्राप्त हो सकती है, और उसकी सला आपके विवशाय के लिए अधिक फायदेबंद तथा तरक की दायक रहेगी, दोस्तों इसकी बहुत अधिक आवश चकता हैं, इस बात का आप जरूर ध्यान रखें, नोकरी पेशा व्यक्ति को कोई उपलब्दी मिलने की योग आज बन रहे हैं, जि अब उसके उचिते परणाम आपको मिलने सुरू हो जाएंगे, नोकरी सेवारत व्यक्ति के लिए भी कुछ ने अवसर आज बन रहे हैं, दोस्तों आपको अपनी महनत के अनुरूप आज फल दायक परणाम प्राप्त होंगे, परन्तों मार्केटिंग वे भार के कारों को आ लेते हैं, आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है, दोस्तों आज गला खराब और खासी जुखाम जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं, ला परवाई ना करें, अपनी दिन चरिया व्यवस्थित रखें, और आयरुवेदिक चीजों का भी अधिक से अधिक आप शेवन करें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें, दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आपके लिए विशर शुपाई क्या है, दोस्तों आज आपको इश्णान आदिशे निर्वत्र होने के बाद एक चो म मुखी आटे का दीपक बनाना है, जै दोस्तों आपको आटे का एक चार मुखी दीपक आपको बनाना है, जै दोस्तों इसके बाद आप इस दीपक में थोड़ा तेल डालें, और चार आपको रुई की बाती इस दीपक में लगानी है, क्योंकि यह दीपक चार मुखी है, आ दोस्ते ऐसा करने से भगवान शूरदेव बहुत प्रसन होंगे और आपके घर में धन वैभव और यसमे व्रद्धी होगी और आपके समस्त कार्रे बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे और आपको अवस्य ही लाब प्राप्त होगा तो भगवान शूरदेव का सिरवाद प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै सूर्देव वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद